सबसे पहले हम लोगों ने मेरे ख्याल से चार कार्ड हम लोगों ने कर लिए थे जो मेजर आर्कना वाले थे।
हाँ जी सर।
हाँ, तो आप लोगों ने पढ़े वो दोबारा से या एक बार नहीं पढ़े, ये बताइए पहले तो ईमानदारी से।
सर जो आपने नोट्स भेजे थे और रिकॉर्डिंग के साथ कनेक्शन करके उनको पढ़ने की कोशिश, नोट्स को पढ़ के और कोशिश की थी जैसे आपने बताया था, फिर उनको एक बार अपने आप से कि कितना हम बोल सकते हैं देख के कार्ड।
हम्म हम्म अच्छा, Shiva, have you tried that?
Yes, I've read them. I've read the notes and watched the video.
I read them. Very nice, very nice. Tapan?
हाँ जी सर, पढ़ा था, लेकिन वही है कि सर एक बार रिवीजन तो करना पड़ेगा, अभी थोड़ा सा टाइम हो गया ना, मेरा ऑफिस का काम भी ज्यादा था तो इतना तो मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाया टू बी ऑनेस्ट।
हाँ हाँ, थोड़ा सा, हाँ नहीं, थोड़ा सा इन कार्ड्स को देखते रहो। किसी भी समय हाफ एन आवर निकाल के, फोर्टी फाइव मिनट्स निकाल के इन कार्ड्स को देखोगे ना, तभी कार्ड्स तुम्हारे साथ बिल्कुल एक सिंक्रोनाइज हो जाएँगे।
हाँ जी।
तो कार्ड्स को देखना बहुत जरूरी है थोड़ा सा, इसलिए इसका ध्यान रखिए।
हम्म हम्म।
बाकी मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। आज चार कार्ड तो पढ़ा दिए हैं, वो तीन चार कार्ड हम लोग बहुत फास्ट जाते हैं और उसके बाद चार पाँच कार्ड हम लोग आज और पढ़ेंगे। उसके बाद में हम देखते हैं कि कैसे इसके लिए रहता है।
सर जैसे हम अभी कार्ड्स को सीख रहे हैं तो अभी हमें उनको शफल करते रहना चाहिए या हमने जैसे पेयर बनाए हुए हैं इनके इसी तरह से बना के रख दें?
हाँ, नहीं, पेयर तो बना के रखो। वैसे तो पेयर बना के रखोगे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी सीखना है।
हाँ जी।
लेकिन शफल करना सीखना भी आपको बहुत जरूरी है।
हाँ।
या तो जो घर में वैसे ताश रखे हों उनको शफल करते रहिए, कोई तो थोड़ा सा मतलब आपको आइडिया रहेगा, क्योंकि कोशिश करते हैं इस चीज में कि जब भी आप शफल करें इनको तो ये जमीन पे ना गिरे,
अच्छा। ठीक है।
ठीक है ना। तो हालाँकि जमीन पे गिर जाए तो उठा सकते हैं आप, लेकिन चूँकि ये बहुत ही पवित्र चीज है, इसलिए कोशिश ये करते हैं कि ये कार्ड हमारे जमीन पे ना गिरे। तो अभी तक हम लोगों ने चार कार्ड कर लिए थे। द फूल कार्ड हम लोगों ने किया था, ये शायद सबको ध्यान है।
हाँ जी।
और
Magician, the magician.
मैजिशियन का किया था, और कौन सा किया था, प्रिस्टेस का किया था, high priestess, hmm,
हाई हाई प्राइस। हाँ और empress, the empress.
empress, the empress का किया था। तो फूल के कार्ड में हम लोग समझ गए थे सब चीज में, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। मनीषा जी, इस कार्ड से आप क्या समझी हैं जरा एक बार बताइए, हल्का हल्का बस, जल्दी जल्दी से।
सर इस कार्ड से हमने ये सीखा था कि जो ये इसमें अ, इंसान दिख रहा है ये एक अ, मतलब ज्यादा चिंता ना करने वाला इंसान है।
हम्म
तो इसके लिए ये कहा गया था कि थोड़ा अ- अ, जैसे हमें इसके फ्यूचर के बारे में बताना है कि आप थोड़ा सा ध्यान से चलें, केयरलेस ना हो।
हम्म हम्म
और लॉयल्टी भी इससे दिखाई दे रही थी क्योंकि इसमें एक डॉगी दिखाया हुआ है नीचे जो लॉयल्टी को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म हम्म
अ, और एक अ, मतलब सन दिखाया तो एक बिगनिंग थी कि किसी चीज की पॉजिटिव स्टार्ट होने वाली।
पॉजिटिव स्टार्ट होने में बिगिनिंग है। ठीक है, येलो कार्ड है तो पॉजिटिव कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है।
पॉजिटिव का।
और इसका एसेंस था आपका फेथ, मतलब ब्लाइंड फेथ नहीं होना चाहिए, फेथ होना चाहिए, ब्लाइंड फेथ नहीं होना चाहिए, ठीक है ना।
हाँ जी। तो सन को बोल सकते हैं कि जैसे सन है तो बिगनिंग शो कर रहा है या क्या?
हाँ, सन बिगिनिंग, जीरो भी बिगिनिंग दिखाता है, क्योंकि जीरो बिग बैंग थ्योरी है, जीरो से बिगिनिंग दिखाता है, एक से बिगिनिंग दिखाता है।
हाँ जी, जीरो भी। हाँ जी।
तो सन को आप बोल सकते हैं कि बिगिनिंग है, आपके लिए अच्छा है। प्रेजेंट पास्ट के लिए कोई पूछे तो कहें भाई आप बड़े आ, मस्त टाइप के रहे हैं, थोड़ा ध्यान रखिए आप, मतलब ठीक है आपकी नीड्स वगैरह बहुत कम है, एक छोटे से डंडे पे आपने पोटली लटका रखी है, लेकिन लोगों का ध्यान रखिए, लोग आपसे कुछ कहते हैं उनको भी सुनिए, ऐसे नहीं कि अपनी धुन में आप चले जा रहे हैं।
हम्म।
और प्रेजेंट के लिए कोई निकलता है कार्ड ये, तो प्रेजेंट में आप कहेंगे कि आप ऐसे हो, और फ्यूचर में कोई कार्ड निकलता है तो आप कहेंगे भाई ऐसे तुम हो जाओगे, इसलिए ध्यान रखो अपना। हेल्थ के लिए निकलता है, हेल्थ के लिए कोई पूछता है तो आप कहोगे भैया अपनी हेल्थ का ध्यान रखो, ये तो सारे इंडियंस की आदत है अजर अमर रहने की, बिल्कुल। तो अपनी हेल्थ का ध्यान रखो, ध्यान सब कुछ करो, लेकिन ये भी ध्यान रखो कि हेल्थ में कोई परेशानी हो सकती है, तो योगा भी करो, मेडिटेशन भी करो, या जो भी चीजें हैं हेल्थ के लिए वो अपना ध्यान रखो, खाओ पियो ठीक से खाओ। Very nice. तो आप लोगों ने कार्ड पढ़ा है, ये तो सब इसके हैं, दोबारा एक बार और पढ़ लीजिएगा। और मैं सेकंड कार्ड ले आता हूँ, मैजिशियन। शिवा, थोड़ा सा आप बोलो मैजिशियन पे। Shiva please unmute yourself. Card दिखाई दे रहा है आप लोगों को? कोई अनम्यूट करके बोलिए। मनीषा जी दिखाई दे रहा है?
हाँ जी सर।
हाँ दिख रहा है।
अच्छा, मैं क्या शिवा, शिवा को आवाज नहीं आ रही मेरी। तपन जरा आप, हाँ,
No, sorry, I had a phone call. I, I left because I had a phone call.
ओ ओ ओ no problems, no problems.
Sorry.
बताओ जरा इसके बारे में, just brief idea.
About the magician.
Hmm
Okay. He has everything. So he's got um cups, which means he's got good relationships. He's got the pentacle mean he's got good money. He's got sword, that means he's got good thoughts. And he's got the wand, which means he's got good actions. He's got a lot of flowers, so he, that means he has done something in the past and he's got the fruits. His essence is business. Um, he's holding something in his right hand like a candle. That means um, he's caring and sharing. He's got, he's positive. He's got um, a lot of yellow, but be careful because he's got one hand um, showing uh, pointing to the ground. That means he can manipulate. So overall, he's got everything, but he just needs to give time for other people, not just spend all time, all the time doing work and uh, concentrating on his business.
Very nice. अगर ये कार्ड आपका आ, आता है and somebody is asking question question about his future, तो what you will say?
I will say that he's got everything. He's got all the re- uh, resources. Go and do his business.
Hmm
Concentrate on business. He's got everything. He's he can balance everything. Well, he can balance everything with business, but just spend some time with the family. And don't forget his other um relations.
ये very nice, very nice, very nice, very nice. चलिए, आप लोगों ने ये भी समझा। थोड़ा सा एक तपन तुम्हारे पास, तुम भी ट्राई करोगे?
हाँ हाँ, हाई प्रीस्टेस, ओके।
हाँ, थोड़ा ट्राई करो। नोट्स अगर तुम्हारे पास हैं तो नोट्स को थोड़ा खोल सकते हो, लेकिन ट्राई करो अपने आप से बोलने के लिए, नोट्स का सहारा लो तो तुम्हें रिवीजन हो जाएगा। एक सेकंड होल्ड कीजिएगा। हाँ मैडम, हो गया ना? हाँ, ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, ठीक ठीक। हाँ तपन, थोड़ा पढ़ लिया इसके बारे में?
नहीं नहीं, मैं बता देता हूँ, मेरे को जितना पता है, मैंने पढ़ा तो कुछ नहीं है।
हाँ, यस यस yes yes.
Sir, high priestess is basically you know अगर मैं कार्ड देखूँ ना तो बेसिकली you know ये कार्ड थोड़ा सा ना मिस्ट्री का है और स्टिलनेस का है, ठीक है ना। इसका एग्जैक्टली मतलब है कि you know now it is time basically to reflect upon some situation and trust or inner instincts so that you know see it can give a guidance to you, ठीक है। And the things you know which you are thinking around you are not what they appear to be right now. You know high priestess में you know मैंने यही चीज समझी थी एग्जैक्टली।
हाई प्रिस्टेस में एक चीज देखो, हाई प्रिस्टेस का मतलब तो क्या हुआ अ, हिंदी में अगर इसको हम देखें तो मतलब पुजारन टाइप की चीज हो गई, एक साध्वी टाइप की चीज हो गई हाई प्रिस्टेस।
हम्म।
अब येलो कार्ड है तो पॉजिटिव है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
राइट।
दो पिलर्स लगे हुए हैं जो ग्रीक में इनको ब्लैक और येलो कलर का अ, दो पिलर्स है, यानी नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी को इन्होंने बैलेंस करके रखा हुआ है।
करेक्ट।
गले में इनके क्रॉस है, इट मीन्स कि काफी डिवाइन से कनेक्टेड है, डिवाइन नेचर से कनेक्टेड है।
हम्म
चंद्रमा भी इनके पैरों के पास है, it means she has intuition power.
हम्म।
White कपड़े पहने हुए हैं, प्योरिटी है, काम है, कूलनेस है, ग्रीन भी है, और अनार वगैरह सब जगह उगे हुए हैं, पीछे जो लगा हुआ है पर्दा, इट मीन्स कि इन्होंने बहुत मेहनत करी है और फल उसका उगा है।
राइट।
हाथ में इनके एक बुक है, स्क्रॉल है, जो पूरा नहीं खुल रहा है, टॉर कुछ ऐसी कुछ लिखा हुआ है इस पे।
हम्म हम्म।
इट मीन्स कि ये नॉलेज इनके पास बहुत है, बट स्लाइटली सीक्रेटिव है, हर तरह की नॉलेज को ये देती नहीं है। जब भी देती है जब ये कोई आदमी इनके साथ नॉलेज लेने के लिए इनको लगता है कि भाई ये इस नॉलेज लेने के काबिल है। जैसे पुराने ऋषि मुनि भी ऐसी हुआ करते थे, अपने आश्रम में उन्हीं को नॉलेज देते थे जो उसके काबिल लगते थे। तो ठीक कहा तुमने बिल्कुल, अ, ऐसा ही कार्ड है ये, इस कार्ड को यही ध्यान रखना है जरा सा।
हम्म
और इनके लिए हम लोगों ने यही बोलना है कि अगर किसी को गाइडेंस देनी हो तो हम यही कहेंगे, देखिए भाई किसी पे पहले ट्रस्ट करना सीखो और ट्रस्ट करके फिर उसको तुम उससे चीजें खोलो।
हम्म
ऐसा नहीं कि तुम अ, अब जैसे बिजनेस के लिए कार्ड आ गया तो तुम ये कहोगे भाई बिजनेस में ठीक है आप ट्रस्ट करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि शुरू में किसी ने आप, आपने किसी को अपने यहाँ रख लिया, किसी सीईओ को रख लिया या किसी एम्प्लॉय को रख लिया और सारी चीज उसे पकड़ा देंगे या सारे लूप होल्स उसको दे देंगे, ऐसा नहीं करेंगे आप, क्योंकि आप थोड़े सिक्रेटिव है, नेचर आपकी है, जब तक आप ट्रस्ट नहीं करेंगे तब तक आप नहीं बोलेंगे।
हम्म।
तो ये अ, जरूरी है। क्रॉस है तो मैंने बताया कि डिवाइन नॉलेज है, मून है तो इंट्यूशन पावर है, ये सब बताया आपको। टू पिलर्स हैं, ये दोनों पिलर है, इनको संभाल के रखा हुआ है, पॉजिटिविटी और नेगेटिव को बैलेंस किया हुआ है। और नंबर भी दो है, नंबर दो किस चीज का होता है? बैलेंस का ही नंबर होता है, ड्यूरेबिलिटी का नंबर होता है।
ये बी और जे क्या था एग्जैक्टली? भूल गया मैं।
ये दो पिलर्स है ग्रीक मैथोलॉजी में होते हैं, बी और जे, एक ब्लैक और एक अ, मतलब इस तरह का नाम इनका मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, पर ग्रीक मैथोलॉजी में यूज होते हैं कलर पिलर्स।
अच्छा। हम्म। अच्छा। ओके।
और अ, ये दिखाते हैं कि आपने अपनी स्पिरिचुअल पावर में, अपनी नेगेटिविटी में, अपनी पॉजिटिविटी में आपने आपको आपको बैलेंस किया हुआ है।
हम्म
अच्छा, रिलेशनशिप के अंदर ये कार्ड आता है तो यही कहेंगे भाई you should not share everything with this partner, कुछ लिमिट्स बना के रखनी चाहिए, पहले ट्रस्ट कर लो उस पर, उसके बाद उससे शेयर करो सब चीज़ों को। बिजनेस के लिए कार्ड आता है तो यही कहेंगे कि भाई आप अपने थॉट्स को, अपने कंपटीटर्स को ध्यान रखो, अपना लोगों को ध्यान रखो, पहले उन पर ट्रस्ट करो, उसके बाद उनसे कोई चीज़ें शेयर करो।
हम्म
फ्यूचर के लिए कार्ड आता है तो हम कहेंगे भाई आप इस तरह के बन जाओगे, लुकिंग इज एडवाइस, बट आपसे लोग एडवाइस मांगेंगे क्योंकि इस लेवल पे पहुँच चुकी हैं ये साध्वी के, इनसे लोग एडवाइस मांगेंगे, लेकिन ये एडवाइस बहुत सिलेक्टेड लोगों को देंगी जिन पे ये विश्वास करेंगी या सोचेंगी ये एडवाइस लेने लायक है या नहीं। तो ये सब चीजें हमको ध्यान रखनी है।
हम्म।
एम्प्रेस के बारे में अ, कोई बोलना चाहेगा थोड़ा बोल दीजिए, फिर हम नया कार्ड चलते हैं आगे। एम्प्रेस जैसे कि लग रहा है कि महारानी है, इसके बारे में कोई कुछ बोलना चाहे। हाथ में एक इनके राइट हैंड में वांड्स है, वो दिखाता है कि बहुत शेयरिंग एंड केयरिंग है। सोने का एक मुकुट, या
Was she the mother card? The mother card.
the mother card, very nice, क्योंकि चाइल्ड बर्थ का भी सिंबल बना हुआ है इसमें।
Yeah.
और बोलो तो, और बोलो शिवा।
Um, So she she's a woman. She's got um white. That means she's pure. She's got um some greenery. So she's and she's got some orange. Hold on, I've got to read my notes. The Empress.
Hmm
Uh, she's got a crown on the head. Um, oh, it's, she's a number three. So that means um that's related to Jupiter. So she's got creativity and she has knowledge in her.
या
So she's a knowledgeable person.
Hmm
Um, she looks as though she's done well in her life because she's got the the wheat, so something has grown. She's on um her couch is orange, and that means orange. Hold on, I always forget what orange means. Um, it's to do with caring, I think.
hmm
Hold on. Orange means she has healing powers.
orange colour Healing powers, बिल्कुल ठीक है।
She has healing powers.
ओके हम्म ठीक है, very nice.
Overall, she's just a nice mothering lady. And um, there could be someone could um expect a pregnancy.
या अगर कार्ड आता है तो कह सकते हैं कि भाई प्रेगनेंसी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या फ्यूचर में कार्ड आता है तो कह सकते हैं कि भाई फ्यूचर इसके अंदर tarotcard के अंदर जो we see the future only for five six months basically. तो जैसे मैंने आपको हिंट दिया था, तो इसमें ऐसा नहीं कि दशा देख के हम दस साल बाद ही कोई चीज कह रहे हैं या पंद्रह साल के बाद ही कोई चीज कह रहे हैं। tarotcard के अंदर basically when we say the future, future means six to seven months और मैक्सिमम वन ईयर। तो हम कह सकते हैं कि भाई इस साल या इस पाँच छह महीने के अंदर आपको प्रेगनेंसी होने के चांसेस है। Suppose this card, Shiva, I just wanted to ask you, suppose this card comes and the question is of uh, future, तो what you will say?
Future, I think it's um she's saying don't be be happy with what you have got. Don't sit, don't feel insecure in the future.
Hmm
You've got everything.
hmm you you will got everything, yes, all the comforts in his life, all the materialistic things she will have, you will have. People will be coming to you for advice because साध्वी है, right?
Mm-hmm.
And reputation बहुत अच्छी होगी, पावर स्टेबिलिटी बहुत अच्छी होगी, ठीक है। तो ये फ्यूचर के लिए इनके लिए हम इस्तेमाल करेंगे। गाइडेंस इनको देना चाहें तो बिकॉज इनके पास सब कुछ है, नॉलेज भी है, पावर भी है, अथॉरिटी भी है, विजडम भी है, एवरीथिंग she हैज, काम भी है, प्योरिटी भी है, प्रोडक्टिविटी भी है। तो only soft guidance can be given to her कि भाई be practical in life, avoid greediness और avoid insecurity. So this is the card. Now we come to this card, emperor. ये हमारा नया कार्ड है, एम्परर कार्ड आप निकाल लीजिए। आज एम्परर से हम लोग स्टार्ट करेंगे। मैंने थोड़ा सा आपको रिवाइज कराया था, लेकिन कोशिश करें कि आप पहले से ही पढ़ के आए ताकि हम नए कार्ड से ही स्टार्ट करें, otherwise it will take time. तो एम्परर से पढ़ते हैं। एम्परर के बारे में कोई भी आप में से आ, बोलना चाहता है तो कुछ बोल सकता है। रितु जी आप चाहें तो कुछ बोलिए, इस तस्वीर को देख के आपको क्या लगता है?
इस तस्वीर को देखिए, बस देखिए क्या लगता है।
सर राजा की फीलिंग है कि राजा है वो राज कर सकते हैं, मतलब सबके ऊपर अपनी बात मनवा सकते हैं,
हाँ हाँ
ऑर्डर दे सकते हैं औरों को अपना मतलब कुछ काम करने के लिए।
जी,
और थोड़ा सा येलो है तो मतलब आधा रेड भी दिख रहा है, थोड़ा सा बैलेंसिंग कुछ इस तरह से।
अच्छा, गुड। और कोई बोलेंगे?
जी सर।
सर मुझे नजर आ रहा है इसमें कि स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी जो है इसमें यू नो नजर आ रही है।
हम्म,
राइट, बेसिकली इनका जो हार्डवर्क है, डिसिप्लिन्ड है, ठीक है ना। इसका मतलब ये है कि you know he is basically a charge of his life, you know setting up his own rules and boundaries.
Yes,
Right, मतलब डिसिप्लिन्ड है, सेल्फ कंट्रोल है जो अभी तक you know he has got, and obviously what Ritu ji said कि you know he is a king.
hmm हम्म,
और बट इसमें ये येलो कलर जो है सर, ये येलो यही है जो मतलब जहाँ वो मतलब बैठे हुए हैं वो येलो कलर है और पीछे आ रहा है।
हाँ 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 हाँ
ओके, ओके, राइट, सो ये भी पॉजिटिव ही है बेसिकली, राइट।
हाँ,
एंड और एग्जैक्टली मतलब बेसिकली सर इनके पास लीडरशिप है, पावर है, अथॉरिटी दिख रही है, सक्सेस है मटेरियल वर्ल्ड में,
ठीक है, तो वो तो होगा ही होगा, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात।
है ना, क्योंकि बस यही यही समझ आ रही है सर।
हाँ,
तो फोर नंबर है, राहु का नंबर है, लिमिटेशंस एंड रेस्ट्रिक्शंस है थोड़ी।
हम्म, नहीं, वेरी
और क्राउन पहना हुआ है तो अगर कोई पूछता है तो कह सकते हैं कि आपको एक अच्छा पद मिलने की संभावना है।
यस, हम्म,
I think it, uh, shows success in my opinion. Suc- absolute power and success.
yes, absolute power and success, very nice, very nice, बिल्कुल ठीक कहा आपने। देखिए एम्परर है, ये सब जानते हैं, मुकुट पहना हुआ है, थ्रोन पे बैठा हुआ है, तो किंग है। और जहाँ किंग की बात होती है, एम्परर की बात होती है, तो ऐसा आदमी पावरफुल होता है, डोमिनेटिंग होता है, अथॉरिटी होती है, सक्सेस होती है, एक्सपीरियंस होता है। सफेद बियर्ड है इसके, कह सकते हैं कि इसके पास फुल ऑफ विजडम है, नॉलेज है इसके पास, काफी विजडम है। और मनी, स्टेटस, नेम, फेम, जैसा कि तपन ने कहा, पावर, अथॉरिटी, एक्सपीरियंस, सब कुछ इसके पास है। थोड़ी इगोइस्टिक भी है, ऑरेंज कलर भी है इसके चारों तरफ, थोड़ा इगोइस्टिक भी है। मेढ़ों के सिर बने हुए हैं, देख रहे हैं रैम्स के, ये सिंहासन पे इसके सिर बने हुए हैं, दो मेढ़ों के सिर। मेढ़ जो होती है, यानी भेड़ जिसे बोलते हैं, वो थोड़ी स्टबॉर्न होती है, थोड़े इगोइस्टिक होते हैं, तो थोड़ी इगोइस्टिक नेचर भी है, लेकिन स्टब मेढ़ बना हुआ है। अच्छा, तो मेढ़ों के सर है सिंहासन के ऊपर, इसका मतलब ये आदमी थोड़ा स्टबॉर्न है, इगोइस्टिक है, दूसरों की बहुत ज्यादा नहीं सुनता है, क्योंकि राजा है तो मतलब ठीक है, आप हजम करेगा बात को, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। ऑर्थोडॉक्स है थोड़ा। इसका, इसने नीचे आर्मर पहना हुआ है और आर्मर इसका छुपा हुआ है, पैरों से ही मालूम चलता है कि इसने नीचे आर्मर पहना हुआ है, बाकी इसका आर्मर छुपा हुआ है एक रेड कलर के कपड़े से। तो लगता है कि बंदा थोड़ा सीक्रेटिव भी है, अपनी सारी सीक्रेट्स को एकदम किसी के ऊपर जाहिर भी नहीं करता।
हाथ में वॉन्ड्स है इसके राइट हैंड में, तो लगता है कि बहुत शेयरिंग केयरिंग भी है, लविंग भी है। एक हाथ में सूर्य है इसके लेफ्ट हैंड में, तो लगता है कि इस पे नेम फेम भी बहुत ज्यादा है। सूर्य हमेशा नेम और फेम को देता है। और ये जरूर है कि थोड़ा इगोइस्टिक है, अपनी बात को मनवाने वाला है, ऑथोरिटेटिव है। ऐसा व्यक्ति अगर उससे कोई आके कहे, उसका बच्चा या कोई बेटी या कोई बेटा उससे आके कि जी मैं लव मैरिज करना चाहता हूँ, मैं किसी से लव करता हूँ, तो वो आसानी से तैयार नहीं होगा। वो कहेगा भैया तुम निकल जाओ, अपना जो काम देखना है देखो, मेरे घर में जगह नहीं। इस तरह का व्यक्ति ऐसा थोड़ा रहता है, चूंकि इगोइस्टिक भी है। और ऐसे लोग थोड़े ऑर्थोडॉक्स होते हैं। अगर ये कार्ड किसी का बिजनेस में आता है, बिजनेस में अगर किसी कार्ड आता है, जैसे चार नंबर बोला था मनीषा जी ने कि रेस्ट्रिक्शंस को दिखाता है, तो रेस्ट्रिक्शंस तो होती है, रेस्ट्रिक्शन करके रखता है अपने ऊपर ये। अब बिजनेस में अगर ये कार्ड आता है किसी के, तो आप क्या बोलेंगे? बिजनेस में कार्ड आता है तो आप यही बोलेंगे कि भैया तुम्हारे पास सब कुछ है, अथॉरिटी भी है, सक्सेस भी है, सब कुछ है, लेकिन आपको चेंज नहीं चाहते। और कई लोग हैं जो चेंज नहीं चाहते अपने अंदर, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स है, इगोइस्टिक है। अब ये कहता है कि भाई मेरी चांदनी चौक में दुकान है, मेरे तो करोड़ों रुपए का बिजनेस चल रहा है, मुझे क्या जरूरत पड़ी है ऑनलाइन माल बेचने की, मेरा तो चल रहा है काम, मेरा चल रहा है। तो ये लोग पास्ट में ये कार्ड आता है तो हम कहेंगे भाई आपने एक लाइफ लिव की है, लाइफ किंग के साइज, किंग की तरह से एक लाइफ आपने लीड करी है, आपके पास पैसा रहा है, अथॉरिटी रही है, सब कुछ रहा है। प्रेजेंट में ये कार्ड आता है तो आप कहेंगे आप ऐसे हो, बट आप ठीक है, आप ऑर्थोडॉक्स हो, इगोइस्टिक हो, आप चेंज नहीं चाहते लाइफ में, आपके पास अथॉरिटी है, कंट्रोल है, सब कुछ है, लेकिन आपको समय के साथ चेंज भी थोड़ा जरूर करना पड़ेगा। ऐसी हम उसको गाइडेंस भी देंगे, क्योंकि अदरवाइज क्या है कि आप अपने रिलेशनशिप को, आप अपने रिश्तों को खो सकते हो। ये ध्यान हमें इसके अंदर रखना पड़ेगा कि एम्परर कार्ड में कि आपको क्या चीज का मेन ध्यान रखना है। पीछे पहाड़ बना हुआ है तो इट मीन्स कि स्टेबिलिटी भी है लाइफ में, सब कुछ है। तो यही चीज हम बोलेंगे, जब प्रेजेंट आएगा तो यही बोलेंगे। अब आता है the hierophant, a person who can reveal secret mysteries. Hierophant बोलते हैं उसको, जो सीक्रेट मिस्ट्रीज को रिवील करता है। हायरोफेंट को देख के आप लोगों को क्या लगता है, ये थोड़ा बोलने की कोशिश कीजिए, और सब लोग चार चार लाइन इस पे बोलिए, and then we will start hierophant के बारे में कि क्या है। नंबर फाइव है, मनीषा जी आप बोलिए।
सर नंबर फाइव है, मरकरी का नंबर है।
हम्म,
तो कम्युनिकेशन स्किल अच्छी, पढ़ने में इंटरेस्टेड, मतलब रीडिंग वगैरह करना।
बिल्कुल।
रेड कलर दिया हुआ है तो रेड कलर एनर्जेटिक और एग्रेसिव दिखाता है।
हम्म हम्म
और ये ब्राउन कलर भी है, जो साइड में इनके जो पोल हैं उसमें ब्राउन कलर दिया हुआ है।
हम्म हम्म
ब्राउन कलर में connected to earth.
हम्म यस।
और हाथ में हम्म, सर वांस बोलेंगे ना इसको जो हाथ में लिया हुआ है?
हाँ हाँ, वांट्स बोल सकते हैं, शेयरिंग केयरिंग है, वांट्स होता है।
शेयरिंग केयरिंग, हाँ। दो पर्सन है जो नीचे दिखाई दे रहे हैं, तो इससे हम ये बोल सकते हैं कि ये मतलब इनको गाइड कर रहे हैं या इनको ऑर्डर दे रहे हैं।
हम्म। Good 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 good. Anybody else? Tapan, अगर आप एग्री हो तो एग्री बताओ, या कुछ थोड़ा एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर दो। आज हेमलता ने ज्वाइन किया है।
सर इसमें दो की भी दिखा रहे हैं, तो शायद कुछ बातें सीक्रेट रखते होंगे अपनी।
अच्छा, कीज से आपको लग रहा है कि कुछ सीक्रेट बात रखे होंगे। ठीक है, ठीक है, और सोचिए कीज का मतलब और क्या हो सकता है, या यूं कहें कि
हाँ सर। या सर इसके अपोजिट मतलब दूसरों की बातें जान भी सकते हैं, दूसरों के मन की बातें जान सकते हैं।
हाँ, यस, या यूं कहें कि हर प्रश्न की चा- ताल आंसर है इनके पास।
हाँ मतलब ये भी हो सकता है।
हर
और दो लोग हैं साथ में जो दिखा रहे हैं, तो शायद ये अपने आसपास कुछ लोगों को साथ लेकर चलना चाहते हैं या इनको साथ की जरूरत है।
हम्म, हाँ। हम्म।
His right hand, he's got two fingers pointing up.
या
So I don't know what, I'm not sure what that would mean.
नहीं नहीं, try to say something.
The choice of two. Hmm?
Hmm hmm.
Sorry?
Try to say something.
Okay. Um, right. He's wearing red, so he's got a lot of energy, but he but he, he's got a lot of red. It looks as though he has aggression, but from the picture, he doesn't look very aggressive, but his face doesn't seem to be very happy.
Hmm. Very nice.
He seems to be telling these people off. And he's in between two pillars. So he's got, he's, he's going to judge, but he's not gonna take anybody's side because both the pillars are, are the same and equal. People are listening to him. It looks like he's higher up because he's on a throne.
Hmm.
He's got white, um, shoes, he's got white, and he's got crosses, and he's got crosses, um, in, in the front.
Hmm.
He's also got quite a big crown. So he looks like a quite a high person, high up person, and he's going to be, he's telling them something.
Very nice, very nice, very nice. मेरे ख्याल से शायद आप लोगों ने कवर कर ही दिया है। आ, सावित्री मैडम, आप कुछ इसमें ऐड करना चाहेंगी या लगता है कि कवर कर ही दिया है लोगों ने वैसे?
I agree. I mean, uh, more or less they have covered what I thought.
अच्छा, अच्छा ठीक है। तो हायरोफेंट का मतलब हिंदी में तो यही होता है, a person who can reveal secret mysteries. सबसे पहली चीज तो नंबर हमने देखा कि पांच नंबर है इसका, फाइव नंबर है। फाइव नंबर हमारा कम्युनिकेशन का नंबर होता है, मरकरी का नंबर होता है प्लैनेट के अंदर। यानी ऐसा आदमी बहुत कम्युनिकेटिव तो है, इसकी कम्युनिकेशन पावर तो बहुत स्ट्रांग है, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं है। येलो कार्ड है तो पॉजिटिव भी है, वो भी कोई दिक्कत नहीं है। नीचे चाबी रखी हुई है तो लगता है कि इसके पास हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, हर ताले की चाबी इसके पास है।
दो लोग खड़े हुए हैं इसके पास तो लोग सलाह लेने आते हैं इसके पास, अपनी प्रश्न पूछते हैं, अपनी प्रॉब्लम का समाधान करते हैं। देखकर फीलिंग आती है कि कोई गुरु जैसे ये व्यक्ति है जो बैठा हुआ है और सिंहासन पे थोड़ा इसकी बातों में है, असर है बातों में। रेड एंड वाइट पहना हुआ है, connecting to the energy, connected to the god है। एक हाथ ऊपर है इसका, राइट हैंड दिखाता है कि डिवाइन कनेक्शन है। एक हाथ में वॉन्ड्स है, लविंग, शेयरिंग और केयरिंग है, एक हाथ ऊपर भी है। तो एक ऐसा व्यक्ति जो सीक्रेट मिस्ट्रीज को रिवॉल्व रिवील कर सकता है, ऐसा कार्ड हाई प्रिस्टेस भी था, लेकिन वो थोड़ा सीक्रेटिव था। वो पहले जज करती थी, उसके बाद अपनी चीजों को बताती थी। यहाँ नॉट ऐसा नहीं है, यहाँ तो हैप्पी टू हेल्प ऑलवेज है। जब भी आप इनके पास आओगे ये आपको अपने प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करेंगे, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की कोशिश करेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब कार्ड था हमारा, अब आता है द लवर्स। ये सिक्स नंबर कार्ड है हमारा। लवर्स के बारे में कुछ बोलने की शुरू कीजिए। मनीषा जी बोलिए, क्या दिखाई पड़ता है इस कार्ड से आपको?
सर एक तो सिक्स नंबर है वीनस का,
एक सेकंड होल्ड कीजिएगा प्लीज।
तो सर ये लग्जरी का नंबर है। अगर ये कार्ड आता है तो हम बोल सकते हैं कि लग्जरी जो लाइफ के लिए जरूरी सब इनके पास होंगी। येलो कलर आता है, येलो कलर प्योरिटी को, पॉजिटिविटी को शो करता है, तो एक पॉजिटिव कार्ड है।
हम्म
और अ, इसमें मेल फीमेल शो है, तो ये लगता है कि रिलेशनशिप के लिए अच्छा है ये कार्ड।
हम्म हम्म
और सर ये फ्रूट्स भी हैं ऊपर लेफ्ट साइड में, अ, तो गुड स्टार्ट।
हम्म हम्म
सर इतना ही समझ आ रहा है।
अच्छा, कोई और बोलिए, anything extra in that? Shiva, you try to say.
They're not wearing any clothes. That means they're not hiding anything.
Hmm hmm
They're a mountain.
I think they are blessed.
हाँ सावित्री मैडम कुछ बोल रही थी आप?
हाँ, they are blessed because uh, there seems to be yeah, angel is there.
हाँ, angel is there. Hmm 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 Tapan?
There's a mountain in the background,
Hmm
means stability.
Stability. अच्छा देखिए, बिल्कुल सही आप लोगों ने बताया। कार्ड आप लोग पढ़ लेते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मैं थोड़ा थोड़ा इसमें बस एडिशन करूंगा हल्का फुल्का। नंबर सिक्स जो होता है वो लव का होता है, लग्जरी का होता है, ये हम जानते हैं। पूरा निकला हुआ सूरज है, सन है, ब्राइट सन है, रात दोपहर के बारह बजे का सन जिसे होता है ना, ऐसा सन है। इट मीन्स के you are very satisfied emotionally, mentally, physically very satisfied. जो जिसने ये कार्ड दिखाया है कि भाई आप बहुत सेटिस्फाइड हैं इमोशनली भी, सब कुछ। ब्लेसिंग्स हैं, एंजल की ब्लेसिंग्स आपको हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और क्योंकि दो फीमेल, मेल और फीमेल दिखाया हुआ है and they are naked. It means के कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, हर तरह के रिलेशनशिप में ये लोग हैं एंड सोलमेट रिलेशन टाइप का रिलेशनशिप इनका है, कोई वैसा रिलेशनशिप नहीं है इनका। हर तरह का मतलब आत्मिक रिलेशन भी है, शारीरिक रिलेशन भी है, हर तरह का रिलेशन ये है इनका। साइड में जहाँ लेडी खड़ी है उस पेड़ है, उस पेड़ पे एक स्नेक लगा हुआ है, तो ये दिखाता है डिस्ट्रक्शन, मैंने बताया था स्नेक को। लेकिन लगता है कि लाइफ में कुछ डिस्ट्रक्शन अभी आया है, या तो हस्बैंड, क्योंकि लेडी के पास स्नेक है तो हस्बैंड के ऑफिस में कोई बहुत ब्यूटीफुल सी लेडी आ गई है, ज्वाइन कर लिया है, उसके लिए कुछ थोड़ा हेल्दी फ्लर्ट करना चालू कर दिया है उसने, या मतलब समथिंग लाइक दैट, कुछ सम डिस्ट्रक्शन इज देयर है इसके अंदर, तो वो थोड़ा सा हमें दूर करना है। और वैसे कोई चीज इसमें नजर नहीं आती, जो भी देखे जाए वेरी सेटिस्फाइड है इमोशनली, सब कुछ बहुत अच्छा है। हमारा कार्ड आता है द चैरियट। चैरियट जो कार्ड हमारा है वो नंबर है seven. Tapan, are you there?
हाँ जी sir, I am here.
हाँ, कुछ बोलो, चैरियट को देख के क्या लगता है तुम्हें?
So basically you know what I can think is, एक तो ये पॉजिटिव कार्ड है क्योंकि येलो है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेकंड इज ये दिखा रहा है कि you know he is having, जैसे सक्सेस इसको मिल चुकी है और इसको कंट्रोल में है, यू नो।
हम्म।
और ये एक आई डोंट नो, ये जो नीचे हैं दोनों, राइट, एक्चुअली आई थिंक,
हम्म। हम्म। इस फिल्म से हाँ।
हाँ राइट, सो इसका क्या एग्जैक्टली मीनिंग है, बट uh, मेरे को ये लग रहा है कि ही actually no is on the right path, right, जो इनका दिख रहा है इसके अंदर।
हम्म। हम्म।
और, uh, मोर, uh, मतलब इसकी विल पावर बहुत स्ट्रांग दिख रही है मेरे को, मतलब you know it is symbolising that is this is you know victory है इसके पास, जो उसने हाथ में यू नो जैसे वॉन्ड टाइप एक पकड़ा हुआ है, राइट, ओके, एंड, uh, और इसके पास ना एक डिजायर है कि मतलब यस मैं जो भी काम करूँगा मैं उसमें हमेशा सक्सीड होऊँगा, ठीक है ना।
हम्म। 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 हम्म।
और, uh, that's it sir, what I can.
Very nice, very nice, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा पकड़ा है तुमने कार्ड को। आ, रितु कुछ कहना चाहोगी इस पे थोड़ा सा? कार्ड को देख के क्या लग रहा है तुम्हें?
ये म, पाठक साहब मुझे ये लग रहा है इसमें ग्रीन काफी है,
हाँ हाँ,
तो कनेक्टेड टू नेचर लग रहा है।
यस,
और जो दो नीचे अ, ये मेड़ बनी हुई है, एक वाइट एक ब्लैक है, तो balance in negativity and positivity लग रहा है।
हाँ, very nice, very nice, very nice, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। इसके अंदर आप लोगों ने मेरे ख्याल से
And moving forward with by balancing ऐसा लग रहा है।
मूविंग फॉरवर्ड, ओके, सात नंबर है, सात नंबर मनीषा जी किस चीज का है?
केतु
केतु का नंबर है, प्लेनेट केतु है। और इसका मतलब इल्यूजन एंड डाउट्स, मतलब कार्ड को देख के अभी महसूस हो रहा है कि भाई आप सोच रहे हैं कि भाई ये जंग जीत कर आया है या जंग जीतने जा रहा है, कैसे मतलब इसका है ये चीजें।
डाउट्स एंड इल्यूजन्स दिखाता है। हाँ जी।
वॉरियर रथ पे है, इसमें दिखाया गया है एक वॉरियर है, वो रथ पे है और या तो युद्ध पे जा रहा है या युद्ध से लौट रहा है। इस मतलब आपके जो इल्यूजन्स हैं, आपके डाउट्स हैं, इस कार्ड को देख के हट जाने चाहिए। येलो कार्ड है, पॉजिटिव है। ग्रीन है, कनेक्टेड टू नेचर है। व्हाइट है, ब्लेस पर्सन है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। मून लगे हुए हैं तो इंट्यूटिंग पावर बहुत स्ट्रांग है इसकी। आगे स्पिन्स हैं दो, एक ब्लैक है एक वाइट है, तो इसका मतलब यह है कि ये बैलेंस कर चुका है उनको और युद्ध जीत चुका है। जैसा कि तपन ने कहा था कि युद्ध जीत के ही आ रहा है, ये बुराई और अच्छाई दोनों को बैलेंस करके और बुराई पे विजय प्राप्त करके ये चल के आ रहा है। राइट हैंड में स्टाफ है, बहुत ही लविंग और शेयरिंग है, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। तो ये जीता हुआ बंदा है, इसमें कोई डाउट नहीं कि ये जीत के आ रहा है। Chariot card is a positive card, मतलब आप जो हैं इसमें जीतेंगे, आपको आशीर्वाद प्राप्त है, आपकी इंट्यूशन पावर भी स्ट्रांग है, आपने बुराई पे और अच्छाई पे विजय प्राप्त की है, सब चीजों में विजय प्राप्त आपने की है, तो आप जीतेंगे चीजों को, आप अपनी लाइफ में सक्सेसफुल रहेंगे, आप हमेशा अच्छा कर पाएंगे, चाहे जो भी चीज आपकी लाइफ में आए। तो इसमें क्या दिखाता है कि वो पॉजिटिव कार्ड है, विक्ट्री दिखाता है, दिखाता है कि आपने बहुत लॉट्स ऑफ प्लानिंग के बाद विजय हाथ हासिल की है, अपनी अच्छाई और बुराई पे, और बुराई पे भी जीत हासिल की है। आ, कुछ जरूरी काम है। स्ट्रेंथ के बारे में देख के सोचिए जरा सा कि स्ट्रेंथ वाला कार्ड आपके बारे में क्या बताता है। आ, मेरे ख्याल से आ, रितु जी आप थोड़ा बोलिए, इस कार्ड को देख के आपको क्या लगता है? अनम्यूट कर लीजिए।
जी सर। स्ट्रेंथ की बात है तो सर मतलब ताकतवर है, डर नहीं है किसी चीज को लेकर,
हम्म।
मतलब किसी भी परिस्थितियों का सामना करने में सक्षम है।
हम्म।
लाइफ में कैसी भी परेशानी आए तो उनका फेस कर सकते हैं उनको।
और क्या दिखा रहा है इस पिक्चर के अंदर?
और सर येलो है पीछे तो बैलेंस मतलब पॉजिटिव वाला कार्ड है।
हम्म। हम्म। मनीषा जी।
और थोड़ा सा मतलब वो शेर शायद सर बना हुआ है उस पे, तो मतलब एग्रेसिव, थोड़ा सा गुस्से वाला भी है बंदा, बहुत ज्यादा गुस्सा है।
हम्म।
मनीषा जी आप बोलिए।
सर एक तो शनि का नंबर ये एट्थ, जो स्ट्रगल के साथ सक्सेस दिखाता है कि अगर आप स्ट्रगल करते हैं तो सक्सेस मिलेगी।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा red and white colour, yellow, तीनों कलर है।
हम्म।
येलो पॉजिटिविटी का कलर हुआ और व्हाइट हमारा पीस एंड प्योरिटी, और रेड कलर हमारा हो जाता है वो एंगर, एनर्जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो तीनों चीजें मिक्स हैं इसमें, purity, positive, anger and energy.
हम्म। हम्म।
और फ्लावर्स दिखाए हुए हैं, तो किसी भी चीज की स्ट- आ, मतलब अगर आप कोई कोई नई चीज स्टार्ट करेंगे तो अच्छा रहेगा।
हम्म।
मैं आपको भेज देता हूँ पेमेंट कहीं।
माउंटेन भी है पीछे तो स्टेबिलिटी भी है।
हम्म।
मैं चॉकलेट
The
Very nice.
है।
lion, it seems orange rather than red.
ठीक है।
Hmm.
So it looks like he's controlling his ego, not his anger.
Yes, yes, yes. तो अ, आप लोगों ने काफी कुछ सही कहा। इस कार्ड का जो एसेंस है that is change within. आप ये देखिए, एक लेडी है जो वाइट कलर के कपड़े पहनी हुई है, फ्लावर्स भी लगे हुए हैं, तो बहुत ही प्योर है, बहुत ही काम है, कूल है, बहुत ही पवित्र लेडी है। इनफाइनाइट का चिन्ह उसके ऊपर बना हुआ है। पहला तो चीज ये है कि आठ नंबर है कार्ड। आठ नंबर हमेशा शनि का नंबर होता है, which shows struggle and success, कि इस आदमी ने अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल की है और उसके बाद सक्सेस मिली है। ये हमेशा ये शो करता है। तो हम लोगों को स्टार्टिंग में नंबर को भी जरूर देख लेना चाहिए कि कार्ड का नंबर क्या है और कार्ड को कौन सा प्लेनेट शो करता है। सैटर्न शो करता है और सैटर्न हमेशा हार्ड वर्क को शो करता है। ऑरेंज है, बहुत ज्यादा शेर दिखाया हुआ है, तो लगता है कि इसने अपनी ईगो पे कंट्रोल किया हुआ है। शेर को पकड़ रखा है, उसका मुंह पकड़ा हुआ है, तो ये, ये लगा हुआ है कि इसने अपनी ईगो पे कंट्रोल किया हुआ है। अपनी ग्रीड है, अपनी ईगो है, अपना लालच है, या जो अपना जो भी मतलब इनके मन में नेगेटिविटी है उसको कंट्रोल करके इन्होंने रखा हुआ है। वाइट कपड़े हैं, बहुत सीरीन है, काम है। फ्यूचर पास्ट में ये कार्ड आता है इनके ऊपर, तो अब इसके अंदर हम थोड़ा इसका डिस्क्रिप्शन भी देख लेते हैं कार्ड का, क्योंकि येलो कलर है तो कार्ड तो पॉजिटिव है, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं है। स्ट्रेंथ प्रॉब्लम को, स्ट्रेंथ को दिखाता है कि भाई बहुत स्ट्रगल के बाद आपने इस मुकाम तक पहुंचे हैं, ऐसे ही नहीं पहुंचे, आपको अपनी ईगो को कंट्रोल करना पड़ा है, आपको अपने इमोशंस को कंट्रोल करना पड़ा है, आपको अपने गुस्से को कंट्रोल करना पड़ा है, आपको अपनी ग्रीड को कंट्रोल करना पड़ा है। तो बहुत स्ट्रगल के बाद आप इस मुकाम पे पहुंचे हैं जब आप एक बहुत ही सीरीन और बहुत ही पवित्र और बहुत ही काम तरह के व्यक्ति बन गए हैं। तो बहुत ही स्ट्रगल एंड सक्सेस फिर आपको मिली है स्ट्रगल के बाद। The person has successfully controlled his negative emotions like greed, lust, anger, ego, etcetera. इसको देख के लगता है क्योंकि शेर है, शेर पे उसने पकड़ा हुआ है।
इसको देख, कार्ड को देख के ये लगता भी है कि इस पर्सन ने अपनी लाइफ में बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स को झेला है, अब उसके बाद इनको सक्सेस मिली है। She has controlled the circumstances and sailed through them to achieve her desired success. Anybody likes to say, Shiva?
It's a number nine, so it's something to do with courage and strength.
Hmm.
This person, the hermit, is looking down, so it looks as though he doesn't seem to have a lot of courage and strength. But he has got, um, he's holding a lamp, and in the other hand, he's um, he's holding a stick, which is helping him because he's elderly. He's got um a white beard. That means he's got wisdom.
Hmm.
Um, he's got brown. He's a very down-to-earth person. He's very practical, very down to earth.
Hmm.
He is elderly, and um, if a guy with a lot of wisdom, and he can shed the light on problems.
Yes. और कोई बोले?
In my opinion, he's showing the path.
Yes, showing part to others. Tapan, Ritu, Manisha ji कुछ बोलिए।
सर ये जो शिवा ने बताया वही आ रहा था समझ, जो
हम्म।
सर इसमें बेसिकली ये लग रहा है कि यू नो दैट, पता नहीं, that you know this like संन्यासी है तो
उन्होंने बताया।
हम्म।
ही need some time you know see alone for himself.
Hmm.
I mean you know I mean which could actually थोड़ा सा उसको बेनिफिट मिलेगा जब ये थोड़ा सा और इंडिपेंडेंट हो जाएगा instead of relying on someone, right.
हम्म।
Second है जो मेरे को लग रहा है कि यू नो एक जैसे एक वो नहीं होता, you know he is listening to his inner voice, right. मतलब एक ही जर्नी पे जा रहा है अपनी, you know for self discovery, you know ताकि अपना जो अंदर का इनर स्पिरिचुअल सेल्फ है ना उसको ढूंढ सके और इनर विजडम को।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देखिए इस कार्ड का एसेंस भी इंट्रोस्पेक्शन,
हम्म हम्म
हर्मिट है, हर्मिट मीन्स संन्यासी है, और कार्ड का नंबर है नौ। स्ट्रेंथ एंड करेज है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि स्ट्रेंथ भी है, करेज भी है।
हम्म।
मंगल का नंबर है, प्लैनेट मार्स आता है इसका। एजिड है, विजडम इसके पास है, व्हाइट बियर्ड है, विजडम इसके पास है, नॉलेज है, लेकिन सैड दिखाई पड़ता है, अलोन दिखाई पड़ता है। अब संन्यासी हाथ में लालटेन है, लाइट दिखा रहा है लोगों को, जैसा कि सावित्री मैडम ने कहा कि he showing path to others. लेकिन क्या आप ये सोचिए कि आपने आपकी सोशल लाइफ में भी या बहुत जीवन के अंदर भी ऐसे बहुत लोग होंगे जिनको हम लोग बोलते हैं कि भाई ये रायचंद है, राय देना चाहते हैं, अपनी जबरदस्ती राय देना चाहते हैं। आप कोई किसी काम से आपके घर पर आएंगे तो आपको राय देना चाहेंगे, भाई आप ऐसा कीजिए, कोई बीमार है तो उनको ऐसा खिलाइए, कहीं कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप ऐसा कीजिए, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। और कई बार आदमी राय सुनना पसंद भी नहीं करता हमेशा, तो इसलिए लगता है कि ये सब लोगों को पाथ दिखा रहा है, सब लोगों को राय देना चाहता है, सब लोगों को जीवन का दर्शन देना चाहता है, लेकिन लोग सुनना नहीं चाहते, क्योंकि लोग सुनना अगर चाहेंगे, सुनेंगे तो कंट्रोल हो जाएंगे इससे। तो लोग चाहते हैं कि जब उन्हें राय की जरूरत हो, जब उन्हें सुनना हो तब वो सुने, हर समय वो राय ना सुने, हर समय वो कंट्रोल ना सुने, तो वो कंट्रोलिंग हो जाती है। घर में बच्चे भी ऐसे होते हैं, वो भी ऐसी करते हैं कि जब कभी मदर फादर कुछ ज़्यादा कुछ बहुत बताते रहते हैं तो फिर वो धीरे धीरे उनकी भी सुनना बंद कर देते हैं कि भाई ये तो राय देते रहते हैं हमेशा, चलो यार बाहर चलो, चले जाते। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो इस आदमी को जरूरत है कि अपने अंदर भी इंट्रोस्पेक्शन करे, जैसे तपन ने कहा कि भाई अपने अंदर झांके, सन्यासी है, सन्यासी का मतलब होता है इंट्रोस्पेक्शन करना, अपना अंदर झांकना, अपना और ज्यादा जबरदस्ती बोलना नहीं। कौन हर समय से हर समय ज्ञान सुनना चाहता है, ये नहीं है। इंसान बुरा नहीं है, बहुत डाउन टू अर्थ है, बट अनचाही हेल्प अच्छी नहीं होती, ये ध्यान रखिए। इंसान बुरा नहीं है, ये इंसान बहुत अच्छा है, लोगों को पाथ दिखा रहा है, पर हर समय अनचाही हेल्प जो है वो अच्छी नहीं होती। जब राय मांगी जाए तब राय आपको।